तो गाइस जैसा कि देखा आपने टाइटल और थंबनेल में कि ये वीडियो होने वाला है Denim Jackets का हॉल वीडियो। हमने अभी रिसेंट myntra का जो सेल आया था बिग फैशन फेस्टिवल, उसमें से काफ़ी सारे Denim Jackets को ऑर्डर किए थे और मैंने सारे साइजों में अवेलेबल किए, मतलब एम है और एस भी है, क्योंकि काफ़ी स्किनी बंदे कमेंट करते हैं कि मैं काफ़ी पतला हूं तो मेरे लिए कौन सा denim jacket परफेक्ट आएगा। तो इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे और आपके लिए एक बेहतर denim jacket रिकमेंड करके जाएंगे। तो गाइस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए, इस थोबड़े को पहली बार देख रहे हैं, देन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ऐसे वीडियोस हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लेके आते रहते हैं। तो चलिए, सबसे पहले हमने किया इन सबको अनबॉक्स, निकाला है उनको उनके कपड़ों से बाहर, तो आपको दिखाते हैं क्योंकि आपको ट्रस्ट आ जाए कि हाँ ऑनलाइन खरीदने पे आपको जेन्युइन प्रोडक्ट्स आते हैं। फिर उसके बाद वीडियो में डिटेल से आगे बढ़ेंगे।
तो गाइस ये अपने दो पैकेज जो रिसीव हुए हमें myntra की तरफ से, आपको क्लियर दिख रहा होगा। इसमें होने वाले हैं Denim Jackets. तो इनको हम लोग फटाक से करते हैं अनबॉक्स और निकालते हैं अपने Denim Jackets को। दोनों में दो दो Denim jacket होंगे। तो पहले दो Denim jacket अपने आ गए बाहर। तो बारी बारी से मैं यहाँ पे खोलूँगा कि ज़्यादा क्लटर ना हो और आपको सब कुछ इजीली समझ आए। तो इस पहला जो अपने हाथ में आया है ये roadster के तरफ से अपना Denim jacket होने वाला है। जैसा पिक्चर में हमने ऑर्डर किया था, जैसे पिक्चर में दिखा था, डिट्टो ये सेम कलर दिख रहा और पूरा जो टेक्सचर है वो भी सेम दिख रहा है अपने को। दूसरे वाले को थोड़ा कर लेते हैं साइड, इसको हम लोग खोलते हैं, पूरा ओपन करते हैं। तो गाइस यहाँ पे अपने को ये ऐसा कुछ दिख रहा है। वाह क्या बात है यार, कैसी इतना ज़बरदस्त दिख रहा है। roadster की बटन्स जो हैं वो भी हैवी है, मटेरियल भी काफ़ी थिकर है। आप मटेरियल को पास से देख लीजिए कितना थिक मटेरियल है। अगर बात करें ना इसके स्लिप्स की तो ये भी काफ़ी है। roadster के बटन्स मिल जाते हैं सारे तरफ। अगर यहाँ बात करें ना ऊपर अपने पैच पे, ये मंगाया हमने एस साइज में और roadster का है। पीछे की तरफ से देखें तो पीछे भी सेम अपने को देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा वॉश मिल जा रहा है अपने यहाँ जो रिजेज होते हैं दो यहाँ पे मिल जाते हैं, इसको कम और ज़्यादा करने वाले अपने, ठीक है, दो कम ज़्यादा करने वाले हैं। टैग की बात करें, टैग पे है थ्री जीरो नाइन नाइन की प्राइसिंग। यहाँ पे कुछ अलर्ट एंड ऑल दिया गया है। तो यहाँ पे अपने को जो कपड़ा मिलता है ये थोड़ा सा कैमोफ्लेज टाइप का मिल जाता है। बाकी बटन्स एंड ऑल आप देख सकते हैं। कपड़ा जो है वहाँ पर वॉश मिल रहा है और कपड़ा जो अपना प्योर डेनिम है और काफ़ी थिकर है, काफ़ी बढ़िया अपने को फील देगा, ठीक है। तो चलिए है अब अब अपने दूसरे Denim jacket को देखते हैं। तो ये भी जैसा हमने ऑर्डर किया था, बेज खाकी कलर जो भी आप बोल दे सेम ही है। थोड़ा सा कैमरा जस्टिफाई नहीं कर रहा होगा बट ये भी सेम है। थोड़ा सा ये टेक्सचर अपने को मिल जाता है। यहाँ पे अनप्रिडिक्टेबल फ्यूचर एक रिटर्न मिल जाता है। मटेरियल जो है ये भी डेनिम है, जो अपने डेनिम जो भी होती है भी डेनिम है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे रीजेज अपने को ज़्यादा देखने को मिलते हैं। मतलब जो क्लासिकल डेनिम होता है वो अपने को देखने को मिलता है। अगर बटन की बात तो बटन पे अपने को LOCOMOTIVE का ब्रांडिंग मिल जाती है। यही इसकी पहचान होती है कि बटन्स अच्छे होने चाहिए। लोकल बटन होते हैं तो आवाज़ करते हैं। टू सिक्स फोर नाइन की प्राइसिंग है। पीछे के अगर देखें तो पीछे यहाँ पे थोड़ा सा लिखा हुआ मिल रहा है, आपको दिख रहा है पीछे भी कलर एंड ऑल सेम है। यहाँ पे जो है केवल बटन स्टाइल के लिए दिया गया है, इसको छोटा बड़ा हम लोग नहीं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे देख लें तो LOCOMOTIVE का है और इसको हमने एम साइज में ऑर्डर किया है। जो पैकेजिंग है उसको हम लोग खोलेंगे फटाक से, इसको हम लोग खोलें और खोलने के बाद एक और ये दूसरा निकल चुका है। तो गाइस चारों के चारों जो अगर जैकेट की बात करें ना, सेम अपने को मिले हैं कलर्स में। जो कलर हमने किया था ऑर्डर, चारों के चारों सेम कलर्स में मिले हैं अपने को। ये वाला भी अपना काफ़ी सही दिख रहा है। अब ये वाला अब जैकेट आपको पास से दिखा दें हम, इसको हम लोग खोलते हैं। ये होने वाला है, कौन सी ब्रांड थी मुझे याद नहीं है, I think highlander होगा। और हाईलैंडर की तरफ से ये Olive कलर का है। अगर थोड़ा कलर की बात करें ना, फ़ोटोज़ में थोड़ा सा अच्छी लाइटिंग में फ़ोटो खींची हुई थी, इससे ज़्यादा वो Olive दिख रहा था, बट यहाँ पे कम है। यहाँ पे हाईलैंडर की ब्रांडिंग मिल जा रही है, बटन्स भी स्टडी हैं। और बात करें यहाँ पे हाईलैंडर है, एम साइज़ का, इसको हमने ऑर्डर किया है। पीछे की तरफ से देखें, पीछे भी है, डेनिम मटेरियल है, सब कुछ टेक्सचर वाला है, मतलब कि जो एक denim jacket होते हैं, नाम ही है उनका डेनिम, तो ये डेनिम वाला फुल अपने को फील भी देने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मटेरियल जो है काफ़ी बढ़िया है। पास से मैं जितना हूँ उतना आपको दिखा दूँ कि मटेरियल जो है काफ़ी सही होने वाला है। नेक्स्ट अगर टैग की बात करें, टैग पे जो प्राइसिंग है टू वन फोर नाइन है। Next black colour wardrobe essential, ये भी है हाईलैंडर की तरफ से, Black कलर में है, जेट Black है, काफ़ी लड़कों का पसंद होता है और हमारे वार्डरोब में एक जेट Black कलर का तो होना ही चाहिए। इसकी भी मटेरियल सेम है, आप देख सकते हैं टेक्सचर इसमें काफ़ी बढ़िया है, बटन्स एंड ऑल भी काफ़ी अच्छे हैं। पीछे की तरफ हम देखें तो पीछे भी अपने को सेम कलर मिल जाता है, कोई प्रिंट एंड ऑल लिखा लिखी नहीं मिलता है। बटन्स अपने को टैग वाले ब्रांडिंग वाले मिल जाते हैं। बाकी फिटिंग एंड ऑल कैसी है, प्राइस कितना है, सब चीज़ों के बारे में डिटेल से इस वीडियो में आपको आगे बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिए। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर।
आगे बढ़ेंगे। तो गाइज I hope आपने देख लिया सारे चीज़ों को पास से, सारे जैकेट्स को मैंने दिखा दिया बारी बारी से। अब आ जाते हैं इनके जो फिटिंग्स है उनके बारे में। तो गाइज सबसे पहले आते हैं ये वाला जो अपना हाईलैंडर के तरफ से है जैकेट, इस पे गाइज सारे जैकेट्स के बारे में मैं एक बुरी चीज़ भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए, मिस मत करिएगा। तो गाइज ये हाईलैंडर के तरफ से है Olive कलर में, और इसको हमने मंगाया था एम साइज़ में, ठीक है। अगर इसकी फिट की बात करें तो ये मेरे में फिट है, थोड़ा सा अपने को रूम मिल जा रहा है ये बाहों के ऊपर और थोड़ा सा चेस्ट के ऊपर, और लेंथ काफ़ी परफेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएंगे जो अपना है ये वाला LOCOMOTIVE के तरफ से ये वाला अपना जो Denim jacket है। गाइस इसकी फिटिंग जो है परफेक्ट है, फिटिंग के इसके पूरे नंबर मिलते हैं, कलर को इसके पूरे नंबर मिलते हैं। और ये जो है ये जो है मटेरियल इसकी जो है कॉटन है और डेनिम से मिलके बना हो, तो फिटिंग इसकी भी काफ़ी सही है। यहाँ पर अपने को स्लिप अगर बात करें स्लिप्स पे उतना स्पेस नहीं मिलता, थोड़ा सा फिटिंग अच्छा एकदम कॉम्पैक्ट टाइप का फिटिंग, कॉम्पैक्ट टाइप का फिटिंग फील होता है। इसको हमने एम साइज में ऑर्डर किया है तो ये हमारे लिए ठीक है। अगर लेंथ की बात करें तो थोड़ा सा शॉर्टर टाइप का लेंथ अपने को फील होता है, बट Denim jacket में शॉर्टर लेंथ चलते हैं। नेक्स्ट और तीसरे नंबर पे आएंगे roadster की तरफ से जो अपना जैकेट है ये वाला, इसको हमने इस साइज में ऑर्डर किया है। और ये जो है मटेरियल इसकी काफ़ी सही है, काफ़ी थिकर मटेरियल से मिलके बना हुआ है। आपने वीडियो में पास से देखा ही होगा। अगर बात करें ना इसकी फिटिंग की तो ये एस साइज है तो थोड़ा सा मेरे में शॉर्टर टाइप का फील होगा ही होगा, क्योंकि मेरे से जो स्किनी बंदे उनमें अच्छा आएगा। अभी मैं ले चलूँगा अपने मोबाइल में, अच्छे से सब चीज़ों के साइज एंड ऑल के बारे में दिखाऊंगा और रिकमेंड करूँगा आपको। और नेक्स्ट आएंगे, नेक्स्ट ये Black, ये भी जो अपना Denim jacket है हाईलैंडर की तरफ से एम साइज में है, फिटिंग सेम उसी के जैसी है जो मैंने पीछे बताया। अब आएंगे सबके बारे में एक एक, एक छोटी सी जो डिमेरिट है वो बताने वाला हूँ। सबसे पहले इसी से शुरू कर देता हूँ। तो गाइज ये इसकी डिमेरिट क्या है कि जब हम इसको पहनते हैं हाफ स्लीव टी शर्ट पर पहनेंगे तो थोड़ा सा इचिंग टाइप का अपने को फील हो रहा है, क्योंकि ये जो है मटेरियल काफ़ी थिकर है और इसके अंदर से फिनिशिंग उतनी बढ़िया नहीं है, तो थोड़ा सा थिकर, थोड़ा सा इचिंग फील हो रहा है। अगर आप फुल स्लीव पे पहनेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। दूसरे नंबर पे ये इस पे आ जाते हैं, ये अपना जो roadster की तरफ से है। तो गाइज ये सबसे काफ़ी परफेक्ट और काफ़ी बेहतर ये Denim jacket है। अगर मटेरियल की भी माने, लुक की भी माने तो, लेकिन ये दिक्कत है कि इसके जो अभी ये बटन्स है वो काफ़ी टाइटली बंद हो रहे हैं, ओपन हो रहे हैं, तो उसका कुछ जुगाड़ अपने को करना पड़ेगा। नेक्स्ट और तीसरे नंबर पे आ जाएंगे ये वाला अपना LOCOMOTIVE वाला। तो गाइज ये फिटिंग्स इसकी काफ़ी सही है, कलर भी इसका काफ़ी सही है। दिक्कत ये है कि इसकी जो मटेरियल है थोड़ा सा मतलब लो जीएसएम का है, थोड़ा सा हाई जीएसएम का होता तो इसमें वो फील आता जैसे कि एक, तो अपने को ये थोड़ा और स्टडी लगता, थोड़ा सा और बेहतर लगता। चौथे नंबर पे आ जाता है ये कि जो ये डिमेरिट है ना कि जो कलर शेड हमने पिक्चर में देखा था उससे थोड़ा सा ये डार्कर अपने को रिसीव हुआ है। ओली भी है बट थोड़ा डार्कर है, थोड़ा सा लाइटर होता तो मज़ा आ जाता। तो गाइस ये सब चीज़ें हो गई चारों। अब आएंगे इनके प्राइस एंड ऑल सब चीज़ों के बारे में डिटेल से बात करेंगे, उसके लिए लेके चलते हैं आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर। तो यहाँ पे हम myntra के जाएंगे ऑर्डर सेक्शन में। ऑर्डर सेक्शन में हम आ चुके अपने पहले हाईलैंडर वाला Black वाला जो अपना है ओपन करते हैं। सब चीज़ों को इस ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए। तो इसको हमने एम साइज में ऑर्डर किया था, तो यहाँ पे अभी ये आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। हम इसके साइज चार्ट को अभी नहीं देख सकते, चलिए दूसरे वाला देखेंगे। लेकिन प्राइस इसकी तेईस सौ निन्यानवे हो चुकी है और जो प्राइस हमने पे किया था का क्यूमुलेटिव प्राइस हमने 2440 पे किया था, मतलब छः सौ दस रुपये का एक Denim jacket पड़ा। नेक्स्ट आएंगे अपने LOCOMOTIVE का जो अपना प्रोडक्ट है, एम साइज में इसको हमने ऑर्डर किया है। और इसकी जो अगर साइज चार्ट एंड ऑल की बात करें तो यहाँ पे मैं आपको ले चलूँगा साइज चार्ट में। तो एम इसका चेस्ट ना 43.3 है और फ्रंट लेंथ 26.5 है, शोल्डर 18.9 है और वेस्ट 41 है। अब बात करेंगे कि ये मेरे में परफेक्ट है और हाथों पे थोड़ा सा स्पेस नहीं बच रहा है। तो अगर आपका चेस्ट 36 है तो आप इसके एम साइज के लिए जा सकते हैं। अगर आपका चेस्ट 34 या 32 है तो आप इसके एस साइज के लिए जा सकते हैं। इस चीज़ों को ध्यान रखिए कि मैं केवल स्किनी बंदों के लिए बताने वाला हूँ जिनका चेस्ट मेरे से कम है, यानी 38 से कम है, तो आप इसके एस और एम के लिए जा सकते हैं अगर आपका चेस्ट 36 है और आपका चेस्ट 34 के आसपास है तो। नेक्स्ट और तीसरे नंबर पे आ जाएंगे roadster का जो अपना है एस साइज में इसको हमने ऑर्डर किया था। ये काफ़ी स्किनी बंदों के लिए। तो अगर एस साइज की इसकी साइड चार्ट हम लोग देखें तो यहाँ पे चेस्ट अपने को 40 मिलता है और अक्रॉस शोल्डर 16 इंचेज मिलता है। तो 40 मिलता है, फिर भी ये मेरे में काफ़ी टाइट आ रहा है, यानी कि ये होने वाला है उन बंदों के लिए जो जिनका चेस्ट है 36 या उससे नीचे, तो आप इसके एस साइज़ के लिए जा सकते हैं। अगर 34 भी है तब भी आप इसके एस साइज़ के लिए जा सकते हैं। बाकी अगर आपको कोई कमेंट की कन्फ्यूजन होगा नीचे साइज को लेके तो कमेंट में आपका स्वागत है। नेक्स्ट और पे आ जाएंगे हम लोग हाईलैंडर वाले पे। यहीं पे मैं बोल रहा था कि शेड जो इसका है थोड़ा सा लाइटर है, लेकिन अपने को थोड़ा सा डार्कर रिसीव हुआ है। इसको हमने एम में ऑर्डर किया था, इसका 43.3 है, लेकिन ये थोड़ा सा मेरे को स्पेस मिल रहा है। यहाँ पे चेस्ट पे अपने को चेस्ट पे भी ज़्यादा स्पेस मिल रहा है, स्लिप्स पे ज़्यादा स्पेस मिल रहा है, बट मैं इसको पहन लूँगा। लेकिन अगर आपका चेस्ट 34, 36 है, आप इसके एम साइज को नहीं, इसके एस वाले साइज को ऑर्डर करिएगा तो आपको ये परफेक्ट आ जाएगा। तो गाइज ये थे सबके साइज एंड ऑल, हमने बता दिया कि कौन सा साइज मेरे से जो कम पतले बंदे हैं उनको आएगा, उनको ही काफ़ी कन्फ्यूजन होता है। फिर भी अगर आपको कोई कमेंट की कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिए। तो गाइज I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्त, फैमिली मेम्बर, फ्रेंड के साथ, उनको भी थोड़ा हेल्प हो जाए और उनको भी लगे कि आप उनकी कितनी केयर करते हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रान, अलविदा, मासल, take care and do watch everyone और my lovely friends.